नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं रोहित भार्गव ATULYA ACADEMY में आप सभी का स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज का अपना टॉपिक है मध्यप्रदेश की प्रमुख नदियां। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं मध्यप्रदेश की प्रमुख नदियां। दोस्तों यहाँ पर कुछ नदियां बनाई मैं, नर्मदा, माही, ताप्ती, जो पश्चिम की ओर बहती हुई अरब सागर या खंबात की गाड़ी में जाकर घिरती है। वहीं चंबल, केन, बेतवा तीनों जाकर यमुना में मिलती है और टोंस और सोन नदी गंगा नदी में जाकर मिलती है। वहीं वर्धा व वैनगंगा दोनों जाकर मिलती है यहाँ पर गोदावरी से। आगे देखते हैं यहाँ पर दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पर देखेंगे मध्यप्रदेश की प्रमुख नदियों की कुछ फैक्ट। मध्यप्रदेश को नदियों का मायका कहा जाता है। मध्यप्रदेश राज्य की नदियां लगभग सभी दिशाओं में बहती, परंतु अधिकांश नदियां उत्तर पश्चिम में बहती है। दोस्तों नदियों को सभ्यता का पालना भी कहा जाता है। विश्व में सर्वाधिक नदियां भारत में बहती हैं और भारत में सबसे अधिक नदियां मध्यप्रदेश में बहती है। आदिकाल से ही नदियों को मानव की जीविका उपार्जन का साधन कहा जाता है। दोस्तों नर्मदा, ताप्ती, माही को छोड़कर बाकी सारी नदियां दूसरी नदी में जाकर बहती है और ये तीनों नदियां जाकर मिलती है अरब सागर में। कौन कौन सी? नर्मदा, ताप्ती व माही। आगे यहाँ पर दोस्तों मध्यप्रदेश की नदियों को छह अपवाह तंत्रों में बांटा गया है। कितने अपवाह तंत्रों में? छः। देखते हैं दोस्तों, प्रमुख रूप से हम देखेंगे यहाँ पर नर्मदा नदी। दोस्तों यहाँ पर कुछ नर्मदा की सहायक नदियाँ हैं। तो नर्मदा की कुल इकतालीस सहायक नदियाँ हैं। कितनी है दोस्तों? कुल इकतालीस सहायक नदियाँ। कुछ दाईं ओर से आकर मिलती है और कुछ बाईं ओर से। तो पहले हम दोस्तों देखते हैं दाईं ओर से। तो दाईं ओर से आकर मिलती है यहाँ पर नर्मदा में तिंदोनी, हथनी, मांद, च, मान, चंद्रकेसर, ऊटी, बारना, हिरणी और बरगी। वहीं बाईं ओर से आकर मिलती है दोस्तों हलोला, कुंटी, तवा, दूधी, गोई, बंजर और और बरनार, छोटी तवा, शेर और जंजाल। तो इतनी नदियां दोस्तों नर्मदा की प्रमुख रूप से सहायक है। वैसे कुल देखी जाए तो इकतालीस है, हमें इतनी याद होना चाहिए। आगे यहाँ पर दोस्तों नर्मदा नदी के बारे में कुछ फैक्ट। नर्मदा नदी मध्यप्रदेश की सबसे लंबी नदी है। अरब सागर में गिरने वाली ये प्रायद्वीपीय नदी भी है। दोस्तों प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है गोदावरी। नर्मदा को मध्यप्रदेश की जीवन रेखा कहा जाता है, साथ ही इसे हृदय रेखा भी कहा जाता है। 11 सितंबर 2015 को स्वच्छता के लिए नमामि देवी नर्मदे योजना बनाई गई। दोस्तों नर्मदा का अर्थ है खुशी का दाता और नर्मदा नदी पर 23 बड़े बांध है। दोस्तों कितने हैं? 23। वहीं दोस्तों नर्मदा नदी को जीवित नदी का दर्जा 2017 में दिया गया था। आगे यहाँ पर दोस्तों नर्मदा नदी तंत्र। तो दोस्तों नर्मदा में कुल इकतालीस सहायक नदियां हैं, दाईं ओर से उन्नीस सहायक नदियां हैं, वहीं बाईं ओर से बाईस सहायक नदियां मिलती है। तो दाईं ओर से कितनी? उन्नीस, वहीं बाईं ओर से सहायक बाईस सहायक नदियां नर्मदा में जाकर मिलती है। दोस्तों तीन राज्यों में प्रवाहित होती है, पंद्रह जिलों में प्रवाहित होती है और कुल लंबाई है नर्मदा की तेरह बारह किलोमीटर या तेरह सौ बारह किलोमीटर। मध्य प्रदेश में इसकी लंबाई है दस सतहत्तर किलोमीटर। नर्मदा के किनारे स्थित शहर है डिंडोरी, मंडला, जबलपुर, नरसिंहपुर, होशंगाबाद, हरदा, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, धार और अलीराजपुर। और वहीं है देवास, सीहोर और रायसेन। दोस्तों नर्मदा नदी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात में बहती है। मध्य प्रदेश में दस सतहत्तर किलोमीटर, महाराष्ट्र में उनासी किलोमीटर और आपके गुजरात में बहती है एक सौ छप्पन किलोमीटर और ये जाकर मिल जाती है अरब सागर में। ठीक है दोस्तों, तो इतना हमें नर्मदा नदी के बारे में प्रमुख रूप से याद होना चाहिए। दोस्तों यहाँ तक हमने देखा है नर्मदा नदी तंत्र, एक बार फिर देख लेते हैं दोस्तों। सबसे पहले हमने मध्य प्रदेश की नदियाँ देखी थी, यहाँ पर कुछ, इन्हें हम डिटेल में ज़रूर पढ़ेंगे। फिर हमने देखा नर्मदा की कुछ फैक्ट या मध्य प्रदेश की नदियों के कुछ फैक्ट देखे दोस्तों। फिर हमने नर्मदा की सहायक नदियों को देखा है, कुल इकतालीस सहायक नदियां हैं, वहीं दाईं और बाईं ओर से अलग-अलग आकर मिलती है। फिर यहाँ पर हमने नर्मदा नदी के कुछ फैक्ट देखे थे दोस्तों। और आगे यहाँ पर देखा था नर्मदा नदी की कुल लंबाई, तो मध्य प्रदेश में है दस सतहत्तर और कुल लंबाई है तेरह सौ बारह किलोमीटर। उन्नीस सहायक नदियाँ दाईं ओर से आकर मिलती है और बाईस सहायक नदियाँ बाईं ओर से आकर मिलती है और ये नर्मदा जाकर अरब सागर में मिल जाती है। दोस्तों आज के लिए इतना ही, हम देखेंगे आगे कल अगले प्रमुख नदियाँ। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।